नमस्कार बच्चों, मैं हूँ आपकी दोस्त फूल कुमारी और आज मैं आपको एक बहुत प्यारी सुन्दर कहानी सुनाऊंगी जिसका शीर्शक है स्वर्ग के दर्शन बहुत पुरानी बात है एक गाव में एक छोटा सा बच्चा रहता था वह रोज आपकी इतरे अपनी दादी से कहानी सुनता और फिर सो जाता एक रात उसकी दादी ने उसे स्वर्ग की कहानी सुनाई दादी ने बताया कि स्वर्ग कितना सुन्दर होता है उसमें कितने सुन्दर देवता बैठे होते हैं कैसा दिखता है यह सब सुनकर बच्चे को स्वर्ग सच में देखने की इच्छा हुई यह सोचते सोचते उस हो गया फिर उसे एक सपना आया और सपने में उसे स्वर्ग के एक देवता मिले देवता ने उससे पूछा क्या तुम हमारा स्वर्ग देखना चाहते हो बच्चा तो बहुत खुश हो गया, खुशी से उचल पड़ा, वो बोला हाँ हाँ माराज मुझे स्वर्ग देखने की इच्छा है, क्या तुम स्वर्ग देखने के लिए कुछ भी करोगे, हाँ हाँ माराज मैं स्वर्ग देखने के लिए कुछ भी करूँगा, फिर देवता बच्चे को एक सोनी की डिबी ती और डिबी देकर क्या कहा कि इस डिबी को अपने पास रखो जब भी तुम कुछ अच्छा काम करोगे तो डिबी में एक सिक्का आ जाएगा और जब ये डिब्बी भर जाएगी तो तुम्हें मैं स्वर्थ के दर्शन करा दूँगा बच्चा खुश हो गया उसने डिब्बी समाल के रख ली जब वह सुबह उठा तो उसे अपना सपना याद था उसने जल्दी से अपने आसपास टटोला तो उसके पास सचमेक सोने की डिब्बी रखी थी वह खुश हो गया उसने डिब्बी को अपने कमरे में रखा और अपने स्कूल चले गया रास्ते में उसे एक भिकारी दिखा तो उसने सोचा क्यों न भिकारी को पैसे दूँ तो मेरी डिब्बी में कुछ पैसे आएंगे उसने भिकारी को एक रुप्या दे दिया और चले गया जब वह घर आया तो उसने देखा डिब्बी में कोई सिक्का नहीं आया बताओ क्यों नहीं आया था क्योंकि उसने वो पैसे प्रशंशा पाने के लिए दिये थे अच्छा काम वो होता है जो बिना किसी स्वारत के किया जाए उसने तो अपने स्वारत के लिए किया कि मैं इसे पैसे दूँगा तो मेरी डिब्बी में भी सिक्का आएगा है ना तो सिक्का नहीं आया फिर एक दिन वो बच्चा मेले में गया मेले में उसे अपना एक पुराना मित्र मिला वो बहुत बिमार था और उसके पास दवाई खरीदने के पैसे भी नहीं थे तो उसने जो पैसे आइसक्रीम खाने के लिए घर से लेके आया था वो उसे दवाई के लिए दे दिये अब घर जाके देखा तो तो डिब्बी में एक सिक्का आ गया दूसरे दिन वो अपने उस बिमार दोस्त को साइकल पे बिठा कर स्कूल भी ले गया घर पहुँचके देखा तो डिब्बी में फिर एक सिक्का आ गया कुछ दिन बाद पड़ोस में एक विवा था उसने विवा के काम में खूब बढ़ चड़कर हाद बटाया तो फिर दिब्बी में कुछ सिक्के आ गए जब वो अस्पताल में जाकर अपने बिमार मित्र को खाना पहुँचाता तो फिर डिब्बी में सिक्का आ जाता अंदे को रास्ता पार करवाता तो डिब्बी में सिक्का आ जाता मंदिर में सफाई करवाता तो डिब्बी में सिक्का आ जाता छोटे बच्चों को पड़ाता तो डिब्बी में सिक्का आ जाता ऐसे करते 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 डिब्बी भड़ती जाती भड़ती जाती पर जब बच्चा घर पे जाता और उसकी बहन की उससे लड़ाई हो जाती वो बहन को पीट देता तो क्या होता शिक्का डिब्बी से गायब हो जाता इस प्रकार जब भी अच्छे काम करता तो डिब्बी भड़ती जाती भड़ती जाती और खराब काम करता तो शिक्का गायब शिक्का गायब पर दीरे दीरे रोज वो अच्छे काम करने की आदर डालता जाता और खराब प्रते जाएं कमना ही होएं है ना इसी प्रकार कुछ दिनों में वो डिब्बी पूरी भर गई वो बहुत खुश था एक दिन वो अपनी सुनेरी सोने की डिब्बी लेकर रस्ते पे जा रहा था और रस्ते में उसे एक सादू मिला सादू ने कहा मेरे पास भी ऐसी एक डिब्बी थी पूरी भरीवी पर वो डिब्बी गंगा में भह गई क्या तुम ये मुझे दे सकते हो उसने लड़के से विंती की अब वो बच्चा तो रोज ही अच्छे काम करता था उसके अच्छे काम करने की आदत भी पढ़ गई थी उसने सोचा कि भाई मैं तो फिर से अच्छे काम करके डिब्बी भर लूंगा इन साधू को डिब्बी देने से ये भी तो अच्छा काम ही होगा और उसने खुशी-खुशी वो डिब्बी साधू को दे दी सादू बहुत खुश हुआ और तुरंत वो सादू ने रूप बदल कर उसी देवता का रूप ले लिया जिसने लड़की को वो डिब्बी दी थी वो बच्चा बहुत खुश हो गया उसने का आप देखिए डिब्बी पूरी भर गई ने का हाँ बेटा अब तुम्हारी अच्छे काम करने की आदत भी पड़ गई है इसलिए अब तुम्हें इस दिब्बी की कोई जरुवत नहीं है बस तुम ऐसे ही अच्छे काम करते रहो और तुम्हारा जीवन बहुत सुन्दर हो जाएगा तो लड़का बोला अरे पर मेर को स्वर्ग के दर्शन तो कराईए तो देवता हसे उन्होंने का हाँ बिलकुल आखे बंद करो और उन्होंने बच्चे की आँखों पे हाथ रखा और बच्चे को स्वर्ग का पूरा नजारा दिखा स्वर्ग में अनेक देवी देवता अपने आसन पर विराज मान थे बड़े बड़े महल, सुन्दर सडकें, बगीचे, फूल, पक्षी, तितलियां इतना सुन्दर नजारा देखकर बच्चा बहुत खुश हुआ ये बिल्कुल वैसा ही था, जैसा बच्चे की दादी ने उसे कहानी में सुनाया था बच्चे ने प्रसन्न होकर साधू बने देवता माराज को प्रणाम किया और अपने घर चला गया, कहानी खतम तो बच्चो क्या सीखा आपने? आप लोगों को भी अपनी अच्चे कर्मों की सुनैरी डिब्बी भरते जाना है, भरते जाना है, भरते जाना है, बोलो मेरे साथ भरते जाना है, भरते जाना है, भरते जाना है और बुरे कर्मों को छोड़ना है, छोड़ना है, छोड़ना है है ना? ठीक है तो अगली बार मैं फिर मिलूंगी आपसे आज के लिए इतना ही चलती हूँ आपकी दोस्त फूल कुमारी जैमा भारती